हेलो, नमस्कार, आप सबका स्वागत है Mom's रेसिपी बाय Kiran में। आज मैं बनाने जा रही हूँ नॉनवेज स्टार्टर चिल्ली चिकन। इसे बनाना बहुत ही आसान है। मैं इस रेसिपी की वीडियो को पूरी डिटेल में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपके पास सॉसेस मौजूद हो घर पर सभी तो आप इस इस रेसिपी को आसानी से घर पर आसानी से बना सकते हैं। जैसा हमें बाज़ार में जैसा क्रंची टेस्ट आता है, बिल्कुल वैसा ही। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना। तो इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें मैंने बोनलेस चिकन लिया है, ये ढाई सौ ग्राम बोनलेस चिकन है, इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। अब इसे हम लोग मैरिनेट करना है तो मैंने यहाँ हाफ़ ग्लास ठंडा पानी डाला है, हमें चिल्ड पानी डालना है, एक चम्मच हमें नमक डालना है, ये चिकन के लिए है, स्वाद अनुसार आप नमक डालना। ये एक चम्मच चीनी है, एक चम्मच हमें नमक चाहिए, एक चम्मच चीनी चाहिए और दो चम्मच हमें विनेगर चाहिए। इसे अच्छे से मिक्स करके हमें आधा घंटा के लिए फ्रिज में रखना है। अगर आप इसे फ्रिज में नहीं रखना चाहते हो तो इसे, इसमें आप ठंडा पानी आधा ग्लास डालकर और एक चम्मच नमक, एक चम्मच चीनी और दो चम्मच विनेगर डालकर आप इसे एक घंटा के लिए बाहर ही ढक कर रख सकते हो। अगर फ्रिज में रखोगे तो ये आधा घंटा में अच्छे से सेट हो जाता है चिकन। क्यों, ये चिकन इससे क्रंची होता है, जब हम लोग फ्राई करेंगे तो बिल्कुल बाहर जैसा क्रंची टेस्ट इसमें आएगा। तो चलिए इसे बना, जब तक ये मैरिनेट हो रहा है तो हम लोग ये सब्जियों को कट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ प्याज को अच्छे से कट कर लिया है। ये स्प्रिंग अनियन के वाइट साइड को मैंने अलग से कट करके रखा है। कैप्सिकम को कट कर लिया। अगर आपके पास ग्रीन, येलो, रेड तीनों है तो आप तीनों कट कर लेना। ये लहसुन है, ये अदरक है, ये मिर्ची है और ये टू थर्ड कप मैदा है। मैंने यहाँ two third cup measuring cup से मैदा लिया है ढाई सौ ग्राम चिकन के लिए, बोनलेस चिकन के लिए। इसी का आधा हमें कॉर्नफ्लोर चाहिए। ये लहसुन अदरक को मैंने अच्छे से कट कर लिया है और दो मिर्ची, ग्रीन चिल्ली मिर्ची है, उसे मैंने अच्छे से कट कर लिया है। स्प्रिंग अनियन के ग्रीन साइड को मैंने अलग से प्लेट में रख लिया है। सॉसेज में हमें डार्क सोया सॉस चाहिए और ग्रीन चिल्ली सॉस चाहिए। और इस तरीके से मैंने सभी सब्जियों को अच्छे से कट कर लिया। आधा घंटा हो गया, चिकन को मैंने फ्रिज से निकाल लिया है। अब हम लोग इसे मैरिनेट करेंगे। इसमें मैंने टू थर्ड कप मैदा डाला है, उसी का आधा हमें कॉर्नफ्लोर डालना है। जितना हम लोग मैदा डालेंगे उसका आधा हमें कॉर्नफ्लोर डालना है। तो टू थर्ड कप का आधा मैंने इसमें मैदा डाल कॉर्नफ्लोर डाला है। मैदा मैंने इसमें टू थर्ड कप डाला है। इसे अच्छे से मिक्स करके गाढ़ा सा हमें मैरिनेशन हमें तैयार करना है ताकि चिकन के ऊपर ये अच्छे से अच्छा सा मैरिनेट हो जाए और इसके अच्छा सा कोटिंग तैयार हो। इस तरीके से गाढ़ा मैंने तैयार कर लिया है। अब हम लोग इसमें आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरीके से हमारा चिकन का कोटिंग तैयार है। अब हम लोग इसमें इसे फ्राई करेंगे। तो इस फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख दिया है। इसमें तेल डाल दिया है। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम लोग चिकन को एक एक करके कढ़ाई में डालेंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे।
फ्राई हमें मीडियम फ्लेम पर करना है चार से पाँच मिनट तक। इसे हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि हम लोग इसको डबल फ्राई करेंगे। तो इसे मैं अच्छे से सभी चिकन को मैंने डाल दिया है इसके अंदर। अब हम लोग इसे अच्छे से इसे दूसरे साइड में पलट देंगे। देखिए इसके ऊपर कितना अच्छा सा गाढ़ा सा ये लेयरिंग आ चुका है, जो हम लोग कोटिंग तैयार किए थे। उस तरीके से हम लोग गाढ़ा कोटिंग ही तैयार करना। अगर हम लोग थोड़ा पतला करते तो इसके चिकन के ऊपर ये अच्छे से सेट नहीं होता, इसके ऊपर अच्छा सा लेयर नहीं आता। सभी चिकन को हम लोग को अच्छे से पलट देना है। देखिए कितना अच्छा सा लेयर आ चुका है। इसे हमें चार से पाँच मिनट ही फ्राई करना है। अब हम लोग इसे निकाल देंगे। दोनों तरफ़ से अच्छे से ये पक चुका है तो हम लोग इसे निकाल देंगे चार से पाँच मिनट के बाद। एक प्लेट में रख देंगे। देखिए मैंने सभी को निकाल दिया है। अब बाकी चिकन को भी हम लोग इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे पाँच मिनट के लिए। सभी चिकन को मैंने डाल दिया है। सेम प्रोसेस करके इसे पलट के मैंने अच्छे से इसे चार से पाँच मिनट फ्राई करके सभी चिकन को मैं प्लेट में निकाल दी हूँ। मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए इसमें एक बार फ्राई करने के बाद इसके लेयर कितनी अच्छे से आ चुका है। अब हम लोग इस, हम लोगों को इसे फिर से डीप फ्राई करना है। फिर से हमें इसे फ्राई करना है। देखिए कितना अच्छा सा लेयर आ चुका है। अब हाई फ्लेम पर इसे हमें तीन से चार मिनट तक अच्छे से क्रंची होने तक के लिए फ्राई करना है। सभी चिकन को हम लोग को इसे में एक साथ डाल देना है और अच्छे से इसे फ्राई करना है ताकि इसके ऊपर जो लेयर है वो अच्छा सा क्रंच हो जाए। इसे अच्छे से हम लोग अच्छे से हम लोग फ्राई करेंगे। केयरफुल हो के आप फ्राई करना। इस तरीके से ये सभी चिकन अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। हम लोग इसे अच्छे से निकाल देंगे प्लेट में। देखिए ये कितना यमी सा दिख रहा है, क्रंची एकदम हो चुका है। इसे हम लोग अब प्लेट में निकाल देंगे तीन से चार मिनट अच्छे से फ्राई करने के बाद। तो इस तरीके से मैं सभी चिकन को अच्छे से फ्राई करके प्लेट में निकाल दी हूँ। अब हम लोग इसे इसका सॉसेस तैयार करते हैं इसे बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है, उसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका घोल तैयार करेंगे। ये आगे हमें सॉसेस में डालने के लिए काम आएगी। अब मैंने कढ़ाई लिया है, कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है। उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है, लहसुन डाला है, फिर अदरक डालेंगे। इसे अच्छे से हम लोग चलाएँगे। जब कोई भी चाइनीज़ डिशेस बनाने के लिए हमें गैस का फ्लेम हाई रखना चाहिए। अगर आप नए हो तो आप मीडियम फ्लेम पे बनाना। जब अदरक लहसुन अच्छा स्मेल होने लगे एक मिनट के बाद तो हम लोग इसमें मिर्ची डाल देंगे। फिर हम लोग इसमें स्प्रिंग अनियन का वाइट प्याज हम लोग पहले डालेंगे इसमें। उसे हम लोग आधा मिनट अच्छे से चलाएँगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर हम लोग सारी सब्जियों को इसमें ऐड कर देंगे, प्याज और कैप्सिकम को। इसे अच्छे से एक मिनट तक हाई फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे।
अब हम लोग इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अकॉर्डिंग प्याज और कैप्सिकम के लिए, ताकि इसके अंदर अच्छे से नमक चला जाए। नमक ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि सॉसेस में भी नमक होती है। यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच डार्क सोया सॉस डाला है। जब हम लोग सॉसेस डालेंगे तो गैस का फ्लेम एकदम लो कर देना है ताकि सॉसेस जले ना। इसमें दो चम्मच मैंने ग्रीन चिल्ली सॉस डाला है। इसे अच्छे से हम लोग मिक्स करेंगे। सभी सॉसेस को अच्छे से मिक्स करेंगे। एक बड़ा चम्मच सोया सॉस और दो बड़े चम्मच ग्रीन चिल्ली सॉस। अब हम लोग गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इसमें मैंने हाफ़ छोटी चम्मच चीनी डाला है। ये सॉसेस को बैलेंस करती है। इससे प्लीज़ स्किप मत करना, इससे सॉसेस बहुत ही यमी बनेगी। हाफ़ छोटी चम्मच चीनी डालना। अब मैं इसमें कॉर्नफ्लोर का घोल को इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे एक मिनट के लिए ऐसे ही हम लोग चलाएँगे अच्छे से, ये अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। इसे हमें बिल्कुल भी ढकना नहीं है। एक मिनट हो गया है। अब हम लोग सभी चिकन फ्राई किए हुए चिकन को इसमें डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। इस टाइम पर गैस का फ्लेम मीडियम है, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें हम लोग अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। अब हम लोग इसमें ब्लैक पेपर, हम लोग इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाल देंगे, अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। अच्छे से सभी चिकन सॉसेस में अच्छे से इसे मिक्स करके गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। अब हम लोग लास्ट में इसमें ग्रीन अनियन के प्याज पत्ते को अच्छे से इसमें गार्निश कर देना है और इसे प्लेटिंग करना है हमें। बस ये हमारा चिल्ली चिकन रेसिपी तैयार है, इसे मैं प्लेटिंग करूँगी। इस तरीके से अगर आप बनाओगे तो ये बिल्कुल बाज़ार जैसी क्रंची और बहुत ही यमी बनेगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना एंड वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.